ऐसे शुरू हुई थी सलमान और ऐश्वर्या की लव स्टोरी। salman khan और ऐश्वर्या राय बच्चन की लव स्टोरी साल उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरू हुई थी। salman khan उस समय हिंदी फिल्मों के सुपरस्टार थे। वहीं ऐश्वर्या राय ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीतने के बाद बॉलीवुड में बस एंट्री ही की थी। उस समय salman khan सोमी अली के साथ एक सीरियस रिलेशनशिप में थे, लेकिन अचानक ही salman khan की नज़र ऐश्वर्या राय पर पड़ी। salman khan पहली ही नज़र में ऐश्वर्या को अपना दिल दे बैठे। इसके बाद salman khan और सोमी अली का रिश्ता टूट गया और परेशान होकर सोमी अली ने भारत ही छोड़ दिया। एक मैगजीन के मुताबिक मंसूर अली की फिल्म जोश को करने से salman khan ने सिर्फ इसलिए इनकार कर दिया था क्योंकि उस फिल्म में उन्हें ऐश्वर्या के भाई का किरदार निभाना था। सलमान ने की थी ऐश्वर्या की मदद। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो salman khan ने ऐश्वर्या का करियर बनाने के लिए उनकी काफ़ी मदद की थी। salman khan ने कई प्रोड्यूसर से ऐश्वर्या की सिफारिश भी की थी। कहते हैं कि salman khan की वजह से ही ऐश्वर्या राय को हम दिल चुके सनम जैसी बड़ी फिल्म मिली थी। salman khan के कहने पर ही डायरेक्टर संजय लीला भंसाली ने ऐश्वर्या राय को इस फिल्म में ब्रेक दिया था और इसी फिल्म की शूटिंग से सलमान और ऐश्वर्या की लव स्टोरी शुरू हुई थी। फिल्म की शूटिंग के साथ साथ दोनों एक दूसरे के करीब आने लगे थे। ऐश्वर्या के पेरेंट्स को नहीं पसंद थे salman khan. ऐश्वर्या को भी salman khan अच्छे लगने लगे थे। ऐश्वर्या राय salman khan के परिवार वालों के भी नज़दीक जाने लगी। बताया जाता है कि एक समय पर salman khan के दोस्त ऐश्वर्या को भाभी कहकर बुलाने लगे थे। हालांकि कई मैगजीन में छपी खबरों के मुताबिक ऐश्वर्या राय के माता-पिता को salman khan बिल्कुल पसंद नहीं थे और न ही उन्हें ये रिश्ता मंजूर था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ऐश्वर्या के पेरेंट्स ने उन्हें सलमान से दूरी बनाने के लिए कहा था। ऐसे में ऐश्वर्या राय अपने पेरेंट्स से नाराज हो गई थी और मुंबई में अकेले रहने लगी थी। हुआ सलमान ऐश्वर्या का ब्रेकअप। salman khan और ऐश्वर्या राय की लव स्टोरी बहुत ही अच्छी चल रही थी, लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब दोनों के बीच सब कुछ खराब हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक दिन आधी रात को salman khan अपनी गर्लफ्रेंड ऐश्वर्या राय के घर पहुंच गए और उनका दरवाज़ा जोर-जोर से पीटने लगे। salman khan ने उस दिन जबरदस्त नशा कर रखा था। ऐश्वर्या उस समय salman khan की ये हालत देखकर डर गई थी। ऐसे में उन्होंने अपने फ्लैट का दरवाज़ा नहीं खोला। salman khan ने गुस्से में उन्नीसवीं मंजिल से कूदने की धमकी भी दी और सुबह तीन बजे ऐश्वर्या के फ्लैट का दरवाज़ा पीटते रहे। कहते हैं कि दरवाज़ा पीटते पीटते उनका हाथ जख्मी हो गया था।
आखिरकार सुबह छह बजे घर का दरवाज़ा खुला। ऐश्वर्या राय ने कर दिया था शादी से इनकार। salman khan के इस हंगामे के पीछे की वजह ये बताई जाती है कि वो ऐश्वर्या राय से शादी करना चाहते थे, लेकिन ऐश्वर्या उस समय कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ रही थी और ऐसे में शादी नहीं करना चाहती थी। एक मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए salman khan ने एक बार खुद इस घटना का जिक्र किया था। इस घटना के बाद खबर आई थी कि ऐश्वर्या राय के पिता ने salman khan के खिलाफ पुलिस थाने में केस भी दर्ज कराया था। ऐसे में salman khan का खूब अपमान हुआ था। ऐश्वर्या को बिना बताए सोमी के पास चले गए थे सलमान। इसके बाद धीरे धीरे salman khan और ऐश्वर्या राय के बीच दूरियां बढ़ने लग गई थीं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इसी बीच सोमी अली का salman khan के पास फोन आया कि उनके पिता का ऑपरेशन होने वाला है और वो उनकी मदद करें। salman khan ऐश्वर्या राय को बिना बताए सोमी से मिलने के लिए अमेरिका चले गए। जब ऐश्वर्या को ये बात पता चली थी तो वो बेहद नाराज हुई थी और उन्होंने ये रिश्ता खत्म करने का फैसला कर लिया था। अभिषेक बच्चन की कार में की थी तोड़फोड़। अमेरिका से वापस लौटकर salman khan ने ऐश्वर्या की फिल्म कुछ न कहो के सेट पर खूब हंगामा किया था। आपको बता दें कि इस फिल्म के हीरो अभिषेक बच्चन थे। कहते हैं कि salman khan ने गुस्से में आकर अभिषेक बच्चन की कार में तोड़फोड़ की थी। इसी बीच साल 2002 में एक अवार्ड फंक्शन में ऐश्वर्या राय फ्रैक्चर हाथ लेकर पहुंची थी। उनकी हालत देखकर लोग कहने लगे थे कि salman khan ने उनके साथ मारपीट की होगी। ऐश्वर्या ने कहा था सलमान ने की थी मारपीट। कुछ सालों के बाद एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में ऐश्वर्या ने बताया था कि सलमान ने उनके साथ मारपीट भी की थी। उन्होंने बताया कि जब वह सलमान का फ़ोन नहीं उठाती थी तो salman khan उनके घर आकर झगड़ा करने लगते थे। आखिरकार इस लव स्टोरी का एक दुखद अंत हुआ। बाद में ऐश्वर्या राय ने बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन से शादी कर ली और salman khan अभी तक कुंवारे हैं।